पाकिस्तानी कप्तान babar azam वनडे क्रिकेट में बेस्ट बल्लेबाज डिक्लेयर हो चुके हैं और यूं इस तरह उन्होंने भारतीय बल्लेबाज भारतीय कप्तान virat kohli को भी जनाब मात दे दी है। तो दोनों में बड़ा बल्लेबाज कौन है ये जानने के लिए इस वक्त मैं फैसलाबाद में मौजूद हूँ और यहाँ के क्रिकेट दीवानों से ही पूछते हैं कि बड़ा बल्लेबाज कौन, virat kohli या फिर babar azam.
देखिए, virat kohli बहुत अच्छा प्लेयर है, बड़े बहुत एक्सपीरियंस वाला प्लेयर है, लेकिन नो डाउट हमारा babar azam भी कम नहीं है। देखिए, नंबर वन होना बहुत बड़ी बात होती है, ये बहुत बड़ा अल्लाह ताला का एजाज़ है जो उसको मिला है। तो इंशाअल्लाह ताला कोशिश करेंगे ये करता रहेगा इंशाअल्लाह, babar azam के मज़ीद मेहनत करे और virat kohli से अच्छा प्लेयर बनेगा ये इंशाअल्लाह।
जनाब मुझे बताइएगा कि क्या एक्साइटमेंट का आलम है कि हमारे कप्तान babar azam जो है छा गए हैं, नंबर वन बैट्समैन बन गए हैं, भारतीय कप्तान virat kohli को भी मात दे गए हैं।
ऐसे ही है, आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। बड़ा मज़ा आया उनका मैच देख के, बहुत अच्छे बैट्समैन हैं वो और virat kohli से भी नंबर वन हो गए हैं, ठीक है। और हमें बड़ी खुशी है कि अच्छे बैट्समैन पाकिस्तान में आना शुरू हो गए हैं।
virat kohli बहुत अच्छे बैट्समैन हैं, अच्छी बैटिंग का मुज़ाहिरा करते हैं, अच्छी फील्डिंग, बॉलिंग और कैप्टन भी अच्छी है उनकी।
पहले तो मैं सारे पाकिस्तान को मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि बाबर वन babar azam जो है नंबर वन प्लेयर बन चुके हैं, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि जो virat kohli है वो काफ़ी अरसे से क्रिकेट खेल रहा है, लेकिन babar azam ने कम टाइम में बैक कम टाइम में आके उसने अच्छा क्रिकेट खेली और अच्छा कैरियर अपना बनाया है।
babar azam जो है नंबर वन बल्लेबाज हो गए हैं, बाजी ले गए हैं वो भारतीय कप्तान virat kohli पे, तो दिल बल्ले बल्ले कह रहा है।
इंडिया से बाजी लेके एक्साइटमेंट का आलम ये है कि हमें बड़ी खुशी होती है, झूमते हैं और जो है ना खुशी से जो है ना लोग जो है ना क्या लगे पागल हो जाते हैं। और इससे बढ़कर खुशी ये है कि virat kohli को भी जो है ना वो पीछे छोड़ गए हैं, जो कि इंटरनेशनली एक बहुत अच्छे बैट्समैन थे। बहुत खुशी है और babar azam से इसी तरह ही हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं।
पहले तो हम पूरे पाकिस्तान को ये मुबारकबाद देते हैं कि पाकिस्तान का नंबर वन babar azam हो गया, ठीक है। और अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है तो पाकिस्तान में ऐसा ही ऐसा हमारे पास प्लेयर है तो जो पूरे पाकिस्तान का नाम रोशन करेगा।
देखें जी, अपना क्रिकेट में नो डाउट के virat kohli को जितना अरसा हो गया खेलते हुए, उसमें कोई शक नहीं है कि वो बड़ा प्लेयर है। वो दूसरे नंबर पे वो फ्रंट फुट का बहुत आला प्लेयर है, ठीक है। हर बॉलर उससे घबराता है, जब वो खेल रहा होता है तो पता चलता है कि यार इसको आउट करना बहुत मुश्किल है। तो थोड़े से अरसे में babar azam ने इतना बड़ा नाम कमाया, इतना बड़ा नाम कमाया कि वो वर्ल्ड का नंबर वन प्लेयर हो गया है। हम पूरे पाकिस्तान को मुबारकबाद देता हूँ और नो डाउट के वो इतने छोटे अरसे में बहुत आला खेलना शुरू कर दिया है और इंशाअल्लाह ताला जितना अभी वो खेलेगा तो virat kohli को बहुत पीछे छोड़ जाएगा।
virat kohli में ऐसी कौन सी खूबियां हैं जो babar azam में आप देखना चाहेंगे?
virat kohli नो डाउट के जितना अरसा हुआ उसे खेलते हुए तो वो जैसे वो शुरू में आया था तो वो बहुत साउंड बैट्समैन था, वो सॉलिड बैट्समैन था, वो फ्रंट फुट का बड़ा अच्छा प्लेयर था। अब वो खेलते खेलते इतना तजर्बा हो गया कि वो हर तरह का बॉल को वो अब अच्छे तरीके से एडजस्ट कर लेता है। तो इसी तरह babar azam भी जब खेल रहा होता है तो वो पता चलता है कि जब वनडे हो रहा है या टी ट्वेंटी हो रहा है तो बाबर को आउट करना बहुत मुश्किल है, जैसे कि वो पाँच पाँच रोज़ा मैच खेल रहा हो। तो इसी तरह babar azam के इंशाअल्लाह ताला आगे चलेगा। जितना एक्सपीरियंस virat kohli के पास था, babar azam के बाद जितना एक्सपीरियंस हो जाएगा तो babar azam डेफिनेटली अपना पूरे वर्ल्ड का वो नंबर वन हीरो रहेगा हमारा पाकिस्तान।